हेलो फ्रेंड्स, हम चैप्टर नंबर सेवन पढ़ रहे थे। चैप्टर नंबर सेवन का नाम है निर्देशांक ज्यामिति, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। अब तक हमने दोस्तों प्रश्नावली 7.1, 7.2 कंप्लीट देख ली। 7.3 के हमने क्वेश्चन फर्स्ट और सेकंड कंप्लीट देख लिए, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। 7.3 का आज क्वेश्चन नंबर हम थ्री करने वाले हैं, जो अपने पास गिवन है। शीर्षों जीरो माइनस के वन, टू और वन और जीरो और थ्री वाले त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदुओं से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इन क्षेत्र का दिए हुए त्रिभुज के क्षेत्रफल के साथ अनुपात ज्ञात कीजिए। इसमें अपने पास है, क्या दे रखा है इसमें, एक अपने पास त्रिभुज है, त्रिभुज के अंदर जो इसके मध्य बिंदु से जो बना त्रिभुज, इसका ये अपने पास दे रखे हैं, शीर्ष दे रखे हैं, और इसके अंदर मध्य बिंदु से बना त्रिभुज इसका और पूरे का ए बी सी का, ये अपने पास ए हो गया, ये बी और ये सी। ऐसे ही अपने पास ये डी, ये ई, ये एफ, इन दोनों का अपने पास अनुपात निकालना है। कहने का अर्थ है इनका क्षेत्रफल निकालना है और क्षेत्रफल जो आएगा उसमें एक दूसरे का भाग दे देंगे तो अपने पास अनुपात आ जाएगा। ये अपने को सोल्व करना है फ्रेंड्स इसमें। तो सबसे पहले इसमें ए के अपने पास बी और सी के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, उनमें मिड पॉइंट से बने अपने पास डी, ई और F. Mid point, mid point का फॉर्मूला लगाएंगे मध्य बिंदु का, तो उससे अपने पास डी के शीर्ष आ जाएंगे, ई के और एफ के, तीनों के आ जाएंगे। फिर डी, ई और एफ से हम त्रिभुज का फॉर्मूला लगा के, शीर्षों वाला फॉर्मूला लगा के हम इसका क्षेत्रफल निकाल लेंगे। ए बी सी का भी क्षेत्रफल निकाल लेंगे, दोनों को आपस में भाग लगा के फाइनल आंसर निकालेंगे। तो देखते हैं दोस्तों, इसमें सबसे पहले ये डी क्या है, ए बी का मिड पॉइंट। सबसे पहले इसके कोऑर्डिनेट लिख लेते हैं। कोऑर्डिनेट अपने पास जीरो और माइनस के वन, बी के कोऑर्डिनेट है यहाँ से अपने पास टू और वन, सी के कोऑर्डिनेट अपने को जीरो और थ्री। तो ए बी का मध्य बिंदु है अपने पास क्वेश्चन नंबर थ्री, ए बी का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु मिड पॉइंट डी है। तो डी मिड पॉइंट का फॉर्मूला होगा अपने पास X one plus X two divide में टू, ऐसे Y one plus Y two Y three.
अब इसकी वैल्यू पुट करेंगे। डी अपने पास एक्स वन एक्स टू की वैल्यू अपने पास यहाँ से एक्स वन, ये अपने पास एक्स वन, ये वाई वन, ये अपने पास एक्स टू, ये वाई टू, ये एक्स थ्री और ये Y three. X one X two की वैल्यू अपने पास ज़ीरो और प्लस के टू, ज़ीरो प्लस के टू डिवाइड में टू। ऐसे ही वाई वन की वैल्यू माइनस के वन प्लस वाई टू की वैल्यू यहाँ से वन डिवाइड में टू। तो डी अपने पास आ जाएगा ज़ीरो प्लस टू और टू में टू का डिवाइड करेंगे तो अपने पास आ जाएगा वन। ऐसे माइनस वन और प्लस वन ये ज़ीरो, ज़ीरो में टू का डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो। तो डी के अपने पास जो कोऑर्डिनेट आए हुए हैं वन और ज़ीरो। ऐसे ही हम बी सी के लिए निकालेंगे। बी सी का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु ई है, अतः ई के लिए वही सेम फॉर्मूला, मध्य बिंदु का x one x two divide में टू, वाई वन प्लस के वाई टू डिवाइड में two. X one x two की वैल्यू अपने पास अब इसके लिए निकाल रहे हैं तो ये एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू, ऐसे ये वाई टू। तो ये अपने पास टू और ज़ीरो, टू प्लस ज़ीरो डिवाइड में अपने पास आ जाएंगे टू। ऐसे y one plus y two, ये वाई वन और ये y two, one plus three, one plus three divide में टू। ई टू और ज़ीरो अपने पास टू, टू में टू का डिवाइड करेंगे तो अपने पास आएगा वन, और थ्री वन फोर, फोर में टू का डिवाइड करेंगे तो अपने पास आएगा टू। तो ये अपने पास किसके कोऑर्डिनेट आ गए, ई के। ऐसे ही अपने पास एफ के लिए निकालेंगे तो सी और ए का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु, मध्य बिंदु एफ है, एफ है, अतः एफ के लिए x one plus x two divide में टू, ऐसे y one y two upon two. तो F x one x two, अब ये एक्स वन, ये एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू और ये वाई टू। तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो तो ये ज़ीरो हो गया। ये y one plus y two, y one plus y two, three minus के वन डिवाइड में टू।
तो अपने पास एफ के ज़ीरो और थ्री माइनस के वन टू, टू में टू का डिवाइड करेंगे तो वन। तो एफ के निर्देशांक अपने पास आए हैं कोऑर्डिनेट ज़ीरो और वन, एक अपने पास आए हैं ई के लिए वन और टू, और एक अपने पास डी के लिए आए हैं वन और ज़ीरो। अब तीनों से हम क्या निकालेंगे, इसका त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले सबसे पहले निकालते हैं ए बी सी, इसके अपने पास निकले हुए हैं कोऑर्डिनेट, इसके दिए हुए हैं, तो यहाँ से हम त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और उसके बाद डी ई एफ का निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम इसी डायग्राम से ये अपने पास ए, ये बी और ये सी, ये अपने पास दे रखा ज़ीरो और माइनस के वन, ये अपने पास दे रखा है टू और वन, और ये अपने पास ज़ीरो और थ्री। इसका एरिया निकाल लेते हैं। तो ये अपने पास हो गया एक्स वन वाई वन, ये एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू, और ये अपने पास एक्स थ्री, ये वाई थ्री। तो इसे सॉल्व करेंगे तो त्रिभुज ए बी सी से, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल इक्वल टू फॉर्मूला होगा half, half X one Y two minus के Y three plus X two Y three minus के Y one plus X three Y one minus के वाई टू इक्वल टू यहाँ से one by two X one की वैल्यू यहाँ से अपने पास ज़ीरो। अब दोस्तों ये किसी भी संख्या के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो हो जाएगा, लिखने की आवश्यकता नहीं है, आपको एग्जाम में लिखना है दोस्तों। अब ये टू, एक्स टू की वैल्यू अपने पास टू और ये अपने पास थ्री और प्लस वन, ऐसे ये ज़ीरो, एक्स थ्री की वैल्यू अपने पास ज़ीरो, ये भी किसी भी संख्या के साथ मल्टीप्लाई हो तो ज़ीरो होगा, लेकिन आपको लिखना है एग्जाम में। तो वन बाई टू ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो तो ज़ीरो प्लस ये थ्री और वन हो गए फोर, फोर को टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास एट और ये अपने पास हो गया ज़ीरो। अपने पास फाइनल बचा वन बाई टू और ये यहाँ से अपने पास एट, इसको इसके साथ कैंसिल करेंगे तो अपने पास बचेंगी फोर और यूनिट आएगी इसकी वर्ग इकाई, वर्ग इकाई।
तो त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल आया अपने पास वो कितना आया है, चार आया है। अब निकालेंगे त्रिभुज, त्रिभुज डी ई और एफ से। इसके लिए डायग्राम था अपने पास, ये अपने पास डी ई और ये एफ, इसके निर्देशांक दे रखे हैं अपने पास दोस्तों। देखो दोस्तों इसके डी के निर्देशांक अपने पास, ऐसे अपने पास ई के और ऐसे ही अपने पास एफ के निर्देशांक निकाल रखे हैं हमने। तो डी के अपने पास वन और ज़ीरो, वन ज़ीरो, ये डी, ई के अपने पास है वन और टू, वन और टू, एफ के अपने पास ज़ीरो और वन, ज़ीरो और वन। तो ये अपने पास हो गया X one Y one, X two Y two, X three और वाई थ्री। अब सोल्व करेंगे इसको। फॉर्मूला त्रिभुज का क्षेत्रफल equal to one by two X one Y two minus Y three plus X two Y three minus Y one plus X three Y one minus Y two. अब इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो one by two X one की वैल्यू यहाँ से क्या अपने पास, एक्स वन की वैल्यू वन, वाई टू की वैल्यू अपने पास टू और माइनस वाई थ्री की वैल्यू है अपने पास वन। ऐसे ये वन, वन माइनस ज़ीरो, ये अपने पास ज़ीरो और ज़ीरो माइनस के टू, तो वन बाई टू, ये वन टू में से माइनस को वन करेंगे तो अपने पास वन बचेगा, यहाँ से प्लस ये वन और वन माइनस वन, वन बचेगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो को किसी भी संख्या के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो, तो प्लस ज़ीरो, तो अपने पास यहाँ से आएगा वन बाई टू, वन को वन के साथ मल्टीप्लाई किया तो वन, और वन को वन के साथ मल्टीप्लाई किया वन, और वन वन अपने पास हो गए टू, तो वन बाई टू मल्टीप्लाई में टू, टू से टू कैंसिल, अपने पास आ गया वन वर्ग इकाई।
तो दोस्तों अपने पास एक तो एरिया है अपने पास फोर और एक एरिया है अपने पास वन। लास्ट में लिख देंगे त्रिभुजों का अनुपात, त्रिभुजों, त्रिभुजों का अनुपात। तो अपने पास एक निकाला हमने डी ई एफ, त्रिभुज डी ई एफ का, और एक त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, का क्षेत्रफल एरिया। इसका है अपने पास वन, डी ई एफ का अपने पास वन और ट्रायंगल ए बी सी का अपने पास एरिया है फोर, तो फोर। तो अपने पास जो रेशियो है वन अनुपात चार। ये दोस्तों इसका फाइनल आंसर। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए। Thank you दोस्तों।